हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका यूट्यूब चैनल पे। और आज हम अनबॉक्सिंग करने वाले हैं एक orbital sander machine की, जो कि मैंने फ़्लिपकार्ट से ऑर्डर करी है। तो जैसे कि आप देख सकते हैं, बॉक्स जो है सिंपल कार्डबोर्ड है, कोई मतलब मेंशन नहीं किया गया कि फ़्लिपकार्ट की तरफ से है, कोई ब्रांडिंग नहीं की गई है फ़्लिपकार्ट की, सिंपल नॉर्मल बॉक्स है। तो चलिए इसको हम ओपन करते हैं और दिखाता हूँ किस तरह की मशीन है ये और कहाँ कहाँ इसका यूज़ कर सकते हैं आप। ये एक sander machine है, तो ये अपने डिफरेंट डिफरेंट वुड वर्क के लिए और कहीं भी इसको यूज़ कर सकते हैं। तो मैं आपको दिखाता हूँ उसको खोल के पहले। तो जैसे कि आप देख रहे हैं, ये बॉक्स को मैंने ओपन कर लिया है और डायरेक्ट ही मशीन में ये है, कोई मतलब कंपनी का बॉक्स नहीं था इसके ऊपर। सिंपल इसके ऊपर बबल रैप इन्होंने अच्छी तरह चढ़ा के इन्होंने भेज दिया है सिंपल नॉर्मल बॉक्स के अंदर। मगर जो इस मशीन की खासियत थी वो किसी मशीन के अंदर नहीं थी, जो मैं आपको अभी बताऊंगा आगे वीडियो के अंदर ही कि क्या इसके अंदर एक ख़ास बात जिससे कि मैंने चॉइस किया है इसके। तो इस मशीन के अंदर आप देख सकते हैं, ये हमारी येलो ब्लैक कलर के अंदर आती है और ये हमारा डस्ट कलेक्टर साथ में मिलता है। और ये चौरस शेप के अंदर है, गोल शेप में नहीं है ये। तो इसको चलिए मैं अनरैप कर लेता हूँ। देख रहे हैं मैंने इसको अनरैप कर लिया है और ये हमारा टू पिन प्लग है जिसको आप अपने सॉकेट में लगा सकते हैं किसी भी। और नीचे देख सकते हैं हमारा सैंड पेपर लगेगा और इसमें हमें डिफरेंट डिफरेंट होल्स दे रखे हैं। इन होल्स की मदद से हमारी डस्ट कलेक्ट होएगी डस्ट कलेक्टर के अंदर। और ये हमारा एक हुक दे रखी है जिसके थ्रू हमारा सैंड पेपर लगेगा। और DCX इसका ब्रांडिंग की गई है, ऑन ऑफ स्विच है और ये ब्लैक एंड येलो कॉम्बिनेशन बहुत अच्छी लग रही है। और ये हमारा स्पीड कंट्रोलर है, वन से लेकर फोर तक इसके अंदर हम स्पीड कंट्रोल कर सकते हैं। और पीछे देख सकते हैं यहाँ पर भी हमें DCX इसका ब्रांडिंग की गई है और यहाँ पर 250 वाट इसकी मेंशन की गई है पावर। और एयर वेंट्स दे रखे हैं। बहुत ही अच्छी लग रही है मशीन लुक वाइज। और ये चौरस शेप में है, एक गोल भी आती है ऑर्बिटल। और ये देख सकते हैं आप, ये हमारा डस्ट कलेक्टर है, ये प्लास्टिक के अंदर है, प्लास्टिक का बना है पूरा। और ये बिल्कुल हमारी बॉश की जैसे आती है sanding machine उसकी तरह ही है। इसको आप इजीली लगा सकते हैं, जैसे मैं दिखाया भी आपको। और साथ में हमें कुछ यूज़र मैनुअल गाइड मिलती है, हम देख लेते हैं क्या क्या साथ में मिलता है हमें। ये बॉक्स तो कोई है नहीं, बॉक्स के ऊपर कोई मेंशन तो कुछ है नहीं हमारे पास। तो ये देख सकते हैं एटी नंबर का हमें सैंड पेपर मिलता है जिसके अंदर होल्स बने हुए हैं। और ये हमारी यूज़र मैनुअल गाइड है DCX, इसके ऊपर भी ब्रांड का नाम लिखा हुआ है और इसको ज़रूर आप पढ़ सकते हैं यूज़र मैनुअल गाइड को। इसमें थोड़ी इन्फॉर्मेशन वगैरह मेंशन की गई होती है। और जैसे देख सकते हैं सैंड पेपर जो है ये इसके अंदर होल्स पहले से ही लगे हुए हैं, इस होल के थ्रू हमारी डस्ट कलेक्ट होती है। तो अब चलिए इसको हम लगा के देखते हैं। ये हमारा सैंड पेपर है जो मार्केट से ईजिली टेन रुपीज़ फिफ्टीन रुपीज़ का मिल जाता है अकॉर्डिंग टू the number. तो इसको मैंने हाफ काट लिया बीच में से अब मशीन के जहाँ पर लगन, लगाना है उसके साइज़ को मैंने माप कर, अगर आप नॉर्मली सैंड पेपर को हाफ कर देंगे तो उसी साइज़ से कटेगा। ये देखते हैं जो हुक है इसको मैं ओपन कर लूँगा। इस हुक को आपने ओपन कर कर सैंड पेपर को एक तरफ हुक के लगा देना है। मैं सैंड पेपर इसके अंदर सिंपल वाला यूज़ कर रहा हूँ, आप इसकी जगह जो होल वाला होता है साथ में जो मिला है हमें वो भी यूज़ कर सकते हैं, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। ये जैसे देख सकते हैं आप, इसको मैंने प्रॉपरली लगा दिया है। और जैसे थोड़ा सा एक्स्ट्रा है अगर मेरा सैंड पेपर तो इसको मैं कट कर लूँगा। तो ये आप अकॉर्डिंग टू द अपने साइज़ के काट लेना। तो जैसे देख रहे हैं इसको मैंने सैंड पेपर को दूसरे हुक में भी टाइटली फिट कर दूंगा। देखिए इस तरीके से हमने सैंड पेपर को अंदर करना है और जो हमारा हुक है उसको टाइट कर देंगे इस तरीके से। ये प्रॉपरली हमारा फिट हो चुका है। अब इसके अंदर मैं डस्ट कलेक्टर नहीं लगाऊंगा क्योंकि जो सैंड पेपर हमारा है पेपर है वो सिंपल वाला है, इसके अंदर होल नहीं है क्योंकि डस्ट कलेक्ट नहीं होएगी अगर होल नहीं है तो। तो जैसे कि आप देख रहे हैं इस तरीके से हमने इसको यूज़ करना है। ये दरवाज़ा है, इसके ऊपर हमने दरवाजे के ऊपर पुट्टी कर रखी है। तो जैसे अगर आपने पुट्टी को रगड़ना हो या वुड के चीज़ बनी होती है उसके ऊपर फिनिशिंग का वर्क करना होता है तो उसके ऊपर आप सैंड पेपर जो हाथ से लगाते हैं तो उसकी जगह आप ये मशीन ले सकते हैं। मशीन को आपको चला के सुनाता हूँ, इसे साउंड कैसी आती है। तो फ्रेंड जैसे क्या देख रहे हैं sanding machine की आवाज़ इतनी ज़्यादा नहीं थी और फुल स्पीड चल रही थी ये। आप इसको ईजिली यूज़ कर सकते हैं। कहीं भी आपने दीवार पर अगर रेगमार लग, लगा रहे हैं या वुडन वर्क पे कहीं भी इसको यूज़ कर सकते हैं। अब हमारी जो डस्ट पड़ी है इसको हम एयर कंप्रेसर साफ़ कर लेंगे। मेन बेनिफिट इस मशीन का ये है कि ये वेरिएबल स्पीड के अंदर आप इसको यूज़ कर सकते हैं कहीं भी वन से लेकर फोर तक, तो इसको आप ईजिली यूज़ कर पाएंगे अपने किसी भी वर्क पे। और चौरस शेप के अंदर वेरिएबल स्पीड की मशीन बहुत कम ऑप्शन मिलता है आपको, तो आप इसका ज़रूर कंसीडर कर सकते हैं। गोल शेप में अगर आपने लेनी है जिसमें गोल गोल सैंड पेपर लगता है वो आपको वेरिएबल स्पीड में ईजिली मिल जाएगी, मगर ये वाली नहीं मिलती है। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, वहाँ परचेज कर सकते हैं। Okay friends, have a nice day. और कोई भी डाउट हो आपको रिगार्डिंग तो कमेंट करके पूछ सकते हैं।